Hello friends, Supriya kitchen TV पर सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए इसका रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही सिंपल और टेस्टी रेसिपी है। देखिए, मैंने यहाँ पे दो करेले लिया हुआ है। आज हम यहाँ पे करेले की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने जा रहे हैं। मैं यहाँ पे सब्जी वगैरह नहीं बनाने जा रही हूँ, कुछ अलग बनाने जा रही हूँ। तो चलिए इसे कैसे बनाते देख लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे इसे ऐसे राउंड शेप में कट कर लेती हूँ दोनों को अच्छे से। देखिए, इसका चाहे तो अंदर का जो भी है उसे आप निकाल सकते हैं। मैं भी यहाँ पे निकाल लेती हूँ इसका सारा अंदर का जो भी है। देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे कट करना होगा। मैं यहाँ पे दोनों को अच्छे से कट कर लिया हुआ है और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लेती हूँ। उस बाउल में इस करेले को मैं यहाँ पे ऐड कर लेती हूँ। बहुत ही सिंपल रेसिपी और जल्दी से भी बन जाएगा, ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा। अगर आपके घर में कोई karela नहीं खाता है तो आप यह रेसिपी ज़रूर बनाइएगा, आप उन्हें खिलाइएगा एक बार और वह कहेंगे कि रोज़ यही बनाना। देखिए, मैंने यहाँ पे करेले के डालने के बाद इसमें एक आधे छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक और अच्छे से मिलाने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे। देखिए, पानी डालकर इसे अच्छे से दो तीन बार यहाँ पे धोना होगा आपको, ताकि इसका जो कड़वापन है वो निकल जाएगा ऐसे करने से। तो इस बात का ध्यान रहे। देखिए, मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से दो तीन बार धो लिया हुआ है, देख सकते हैं। और उसके बाद इसे हमें और भी चीज़ें ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून जितना जो है बेसन लिया हुआ है और उसके बाद एक टेबल स्पून जितना जो है चावल का आटा लिया हुआ है। चाहे तो आप कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर मैदे का भी। और उसके बाद इसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेते हैं, गरम मसाला। और उसके बाद एक आधी छोटी चम्मच जितना जो है हल्दी पाउडर भी ऐड कर लेते हैं, चुटकी भर जितना। और यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड कर लेते हैं। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे नमक ऐड कर लेते हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक नींबू का रस लिया हुआ है तो इसे भी ऐड कर लेते हैं। और सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से यहाँ पे मिला लेते हैं। पानी की ज़रूरत लगे तो ही इस्तेमाल करना होगा यहाँ पे। देखिए, थोड़ा सा गीला सूखा लग रहा है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा चार पांच बूंदे जो है पानी की डाला हुआ है। तो इसे अच्छी तरीके से मैं यहाँ पे लग चुका है, देख सकते हैं। चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे गैस पर कढ़ाई चढ़ा हुआ है, तेल गर्म होने के रखा था, तेल भी अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। तो धीरे धीरे से अच्छे से एक एक करके यहाँ पे करेले को छोड़ना होगा। आज हम यहाँ पे करेले के स्नैक्स बना रहे हैं। तो देखिए, मैं यहाँ पे एक एक करके अच्छे से धीरे धीरे से छोड़ देती हूँ। अगर आपको हाथ से नहीं आता है तो आप चम्मच से भी इसके अंदर छोड़ सकते हैं। थोड़े से बबल्स कम हो जाने के बाद इसे हम अलट पलट लेते हैं, अच्छे से दोनों ओर से फ्राई कर लेते हैं। देखिए, अच्छे से धीरे से मीडियम फ्लेम पे ही रखना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है। थोड़ा सा समय लगेगा ताकि ये हमें यहाँ पे फ्रेश करेले लिया हुआ है तो थोड़ा सा समय लगेगा फ्राई होने में। देखिए, क्रिस्पी होने तक अच्छे से मीडियम फ्लेम पे रखकर फ्राई कर लीजिए। अगर आप हाई फ्लेम पे रखेंगे तो जल सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रहे, मीडियम हाई फ्लेम पे रखकर ही करना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं रखना है।
देखिए हमारा जो करेला है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। देखिए हमारा जो स्नैक्स है बन के रेडी हो चुका है। देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और टेस्टी बना हुआ है। तो चले बाकी के भी बिल्कुल इसी तरीके से एक एक करके हम फ्राई कर लेते हैं। आज बच्चे वगैरह करेले वगैरह नहीं खाते तो आप उसे उन्हें मज़ेदार रेसिपी बना के खिलाएंगे तो उनको भी अच्छा लगेगा। वो भी रोज़ बनाने के लिए कहेंगे ऐसे करेले की मज़ेदार रेसिपी। देखिए कड़वे भी नहीं लगेंगे आप ऐसे बनाएंगे तो। देखिए ताकि हमने यहाँ पे नमक और हल्दी डालकर अच्छे से धो लिया हुआ है और यहाँ पे तेल में फ्राई किया हुआ है तो कड़वापन जो है निकल जा चुका होता है। देखिए ये भी अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पे सारे फ्राई कर लिया है और उसके बाद थोड़ा सा हम तड़का लगा लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला हुआ है उसी तेल में, तो इसे भी हम निकाल लेते हैं। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे कितना क्रिस्पी और मज़ेदार बना हुआ है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और इसके बाद जो हमने कड़ी पत्ता को फ्राई कर लिया था तो इसके ऊपर डाल लेते हैं। देखिए थोड़ा सा टुकड़े कर लेते हैं इसके भी और अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे टुकड़े करके अच्छे से इसे मिला लिया हुआ है। देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है ना, बिल्कुल भी नम नहीं है। देख सकते हैं आप यहाँ पे अच्छे से तोड़ रहा है, टूट रहा है। तो यहाँ पे तोड़ने के बाद देखिए कितना मज़ेदार और सिंपल सा टेस्टी सा हमारा जो karela है बन के रेडी हो चुका है फ्राई karela. Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। आप सभी को नमस्कार।